31 अगस्त को बेगूसराय के सांसद और केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh जो है Balia में एक जनता दरबार का आयोजन करते हैं। वहां के जनता का समस्या सुनते हैं और जब जनता दरबार का समापन होता है और वो अपनी गाड़ी की तरफ लौट रहे होते हैं तब एक व्यक्ति उन पर हमला करता है जिसका नाम मोहम्मद सैफी था। अब ये सब खबरें जो हैं आपने अभी तक सुनी होगी। इसके बाद सोशल मीडिया पर Giriraj Singh एक फोटो डालते हैं और उस फोटो के डालते ही Giriraj Singh सोशल मीडिया पर ट्रेंड होने लगते हैं। ट्रेंड होने के पीछे का वजह क्या है? तो सोशल मीडिया पर Giriraj Singh इसलिए ट्रेंड होने लगते हैं क्योंकि वो जो फोटो डालते हैं और उसके साथ जो कैप्शन लिखते हैं वो बिल्कुल अलग था, और अलग इस कारण से क्योंकि Giriraj Singh को ऐसे कामों के लिए जाना जाता है। अब Giriraj Singh का वो फोटो कौन सा है, उन्होंने कैप्शन में क्या लिखा, इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बात करेंगे और आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है। आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। Giriraj Singh सोशल मीडिया पर एक फोटो डालते हैं हाथों में त्रिशूल लेकर के, और त्रिशूल के साथ जो है वो पीले कलर का कुर्ता पहने हुए हैं। सर पर एक टोपी है जिस पर लिखा हुआ है महाकाल। और ये फोटो सोशल मीडिया पर बस डालना था कि Giriraj Singh का ये फोटो सोशल मीडिया पर वायरल होने लगता है। सोशल मीडिया पर खुद Giriraj Singh ट्रेंड करने लग जाते हैं। उसके पीछे का कारण क्या है? तो Giriraj Singh ये जो फोटो डाले थे उसके पीछे कैप्शन लिखते हैं कि त्रिशूल हमारा गौरव व स्वाभिमान है, हम और आप सब जब त्रिशूल की रक्षा करेंगे तो त्रिशूल से हमारी भी रक्षा होगी। धर्म के रक्षार्थ यह आवश्यक भी है और हमारा कर्तव्य भी है। अब इस चीज को सीधा उस मामले से जोड़ लिया गया जहां पे Balia में मोहम्मद सैफी ने इन पर हमला किया था, जोरदार प्रहार किया था। हालांकि इनको चोट नहीं लगी थी, बच गए थे ये। लेकिन सीधा सीधा लोगों ने और मीडिया ने Giriraj Singh के इस फोटो को उस मामले से जोड़ा और उसके बाद कहीं ना कहीं कटाक्ष भाव में Giriraj Singh ने ये बात उसी संदर्भ में लिखा भी है। अब सोशल मीडिया पर ये फोटो डालते हैं, Giriraj Singh के समर्थक जो हैं इस फोटो को शेयर करने लगे, कमेंट करने लगे और लाइक करने लगे, धड़ाधड़ शेयर होने लगा, जिस कारण से Giriraj Singh सोशल मीडिया पर ट्रेंड होने लगे। अभी वक्त यह है कि सोशल मीडिया पर Giriraj Singh छाए हुए हैं, अपने उस अनोखे तस्वीर के कारण छाए हुए हैं और लोगों को इस बारे में संदेश दे रहे हैं कि अब आप त्रिशूल की रक्षा कीजिए, तब त्रिशूल आपका भी रक्षा करेगा। उसके बाद कई अन्य पोस्ट जो है Giriraj Singh ने डाले हैं। उस फोटो के साथ ही उन्होंने एक और पोस्ट डाला है कि मैं ऐसे लोगों से डरने वाला नहीं हूं, मैं मोहम्मद सैफी जैसे लोगों से डर नहीं डरता। लोकतांत्रिक व्यवस्था में विश्वास न रखने वाले लोग ही इस तरह के हमले करते हैं। अब आप इस बात को समझ लीजिए कि एक तरफ फोटो डालना और दूसरे तरफ तुरंत ऐसा पोस्ट करना कि मैं इन लोगों से डरने वाला नहीं हूं, इनके जैसे लोगों से, और ये लोग वही हैं जो लोकतांत्रिक व्यवस्था में विश्वास नहीं रखते हैं। तो Giriraj Singh ने एक जोरदार हमला जो है मोहम्मद सैफी पर किया है सोशल मीडिया के माध्यम से, और सोशल मीडिया पर जिस तरीके से Giriraj Singh ने अपना पक्ष रखा है, लोगों को खूब भा भी रहा है, कुछ लोग उनकी निंदा भी कर रहे हैं, लेकिन कुल मिलाकर के Giriraj Singh की चर्चा चारों तरफ हो रही है। इसके अलावा Giriraj Singh ये काम जो है पहली बार नहीं किए हैं। Giriraj Singh को लोग हिंदू हृदय सम्राट के नाम से जानते हैं क्योंकि वो हिंदूवादी विचारधारा को बोलते हैं और शायद यही कारण भी रहा होगा कि Giriraj Singh के ऊपर हमला किया गया। और उसके अलावे Giriraj Singh अपने बयानों के कारण जाने जाते हैं, उटपटांग बयान देते हैं, कभी कुछ बोल जाते हैं ऐसा कि हरदम मुस्लिमों के खिलाफ उनका बयान जाने लगता है और लोगों को लगता है कि वो हिंदुत्व का साथ तो दे रहे हैं लेकिन मुसलमानों का विरोध कर रहे हैं और इस कारण से Giriraj Singh अक्सर चर्चा में बने रहते हैं। अब देखना ये होगा कि इस मामले पर आगे क्या अपडेट आता है। लोगों की प्रतिक्रियाएं जो है वो बहुत मिली-जुली आ रही हैं, कुछ लोग तारीफ कर रहे हैं तो कुछ लोग निंदा कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोग जो है ये भी कर रहे हैं कि आप द्वेष फैलाने का काम कर रहे हैं। अब देखना ये दिलचस्प होगा कि Giriraj Singh इस पर आगे क्या करते हैं और ये फोटो कब तक उनका डीपी रहता है। बाकी इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं, Giriraj Singh ने जो किया उसके बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके अपना विचार हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।